om namah shivaya. भगवान भोलेनाथ के बारह rudra अवतारों के बारे में धर्म शास्त्रों में विवरण है, जिनमें ग्यारहवें rudra avtar महावीर hanuman माने जाते हैं, जैसा कि शिव पुराण में उल्लेख है। इस रहस्यमयी प्रश्न का उत्तर जानने के लिए हमें शिव जी के hanuman avatar की उत्पत्ति की कहानी को पढ़ना होगा। शिव जी ने hanuman ji के रूप में अवतार क्यों लिया था? इस प्रश्न का वास्तविक उत्तर से हमें आश्चर्य हो सकता है। इस कहानी की शुरुआत ramayana के समय से होती है और इसमें राम भक्त hanuman का महत्वपूर्ण योगदान शामिल है। ramayana में हमेशा महाबली श्री राम के साथ माता जानकी, भ्राता लक्ष्मण, वानर राज सुग्रीव के साथ एक महायोद्धा का उल्लेख होता है। उनकी भक्ति, समर्पण, सेवा, ब्रह्मचर्य और महाबली गुणों ने उन्हें सच्चे भक्तों के दिलों में स्थान बनाया। भगवान राम और माता सीता के प्रिय अनुयायी थे, जिनकी कहानी किसी भी परिचय की आवश्यकता नहीं है। हाँ, हम यहाँ महाबली रामदूत hanuman ji की बात कर रहे हैं। हमारे सामने एक सुविचार क्षण उत्पन्न होता है कि hanuman ji का जन्म कैसे हुआ। इस संबंध में दो कहानियां प्रमुख हैं, जो शास्त्रों में राम भक्त hanuman की जन्म तिथियों का उल्लेख करती हैं। पहली कहानी के अनुसार hanuman ji को भगवान शिव का अवतार माना जाता है, क्योंकि उनकी माता अंजनी ने भगवान शिव की तपस्या करके उनसे पुत्र प्राप्त करने के लिए वर मांगा था। तब भगवान शिव ने पवन देव के रूप में अपनी रौद्र शक्ति का एक अंश यज्ञ कुंड के रूप में अर्पित किया, जिसके बाद वह शक्ति अंजनी के गर्भ में प्रविष्ट हुई। hanuman ji का जन्म चैत्र शुक्ल पूर्णिमा को हुआ और पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान विष्णु ने राम के अवतार के समय सभी देवताओं को अलग-अलग अवतार लेने का संकल्प किया था, जिसमें hanuman ji ने रावण का अंत करने के लिए अपना योगदान दिया। सभी अवतारों में भगवान शिव को वानर का अवतार धारण करने का सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। इस घटना की पुष्टि रामचरितमानस, अगस्त्य संहिता, विनय पत्रिका और वायु पुराण में मिलती है। hanuman ji के जन्म को लेकर विभिन्न विद्वानों की भिन्न भिन्न राय है, लेकिन कथा के अनुसार रावण का अंत करने के लिए जब भगवान विष्णु ने राम का अवतार लिया, तब सभी देवता भी अलग-अलग रूपों में प्रकट हुए थे। पूर्व में भगवान शंकर ने भगवान विष्णु से दास का वरदान प्राप्त किया था, जिसे पूरा करने के लिए वह भी अवतरित होना चाहते थे और इसके लिए उन्होंने hanuman के रूप में अवतरित होने का निश्चय किया। ramayana में बताया गया है कि एक बार भगवान शिव ने इच्छा की कि वह पृथ्वी लोक पर जाकर भगवान श्रीराम के दर्शन करे। इस समय राम जी की आयु पांच वर्षों की थी। तब शिव जी ने अपने वास्तविक रूप में जाने की असमर्थता को देखते हुए माता पार्वती से बोला, पार्वती, जानती हो, मेरे राम ने अब जन्म लिया है और मैं उनके दर्शन करना चाहता हूँ। मेरी इच्छा है कि मैं यहाँ से राम के लोक में चला जाऊं और वहां रहूं। इस सुनकर कि शिव मुझे अब छोड़कर जा रहे हैं, मेरा मन व्याकुल हो उठा। माता पार्वती ने रोते हुए कहा, हे स्वामी, मुझसे ऐसी कौन सी गलती हो गई है कि आप मुझे यहाँ छोड़कर अकेले अयोध्या नगरी जाना चाहते हैं? स्वामी, आप जाते हैं तो जाए, लेकिन एक बात सुनिए, आपके बिना मैं यहाँ रह सकती नहीं और आपके बिना मैं जीवित नहीं रहूंगी और आपके बिना मैं अपने प्राण त्याग दूंगी।
इस सब सुनकर शिव जी को वाकई मालूम हो गया कि पार्वती भी मेरे बिना नहीं रह सकती है, और अगर मैं यहाँ से चला गया तो निश्चित ही पार्वती जी अपने प्राणों की बलि दे देंगी। इस सोच में भगवान शिव मोह के चक्कर में फंस जाते हैं और कहा जाता है कि पत्नी छल से पति को मना लेती है। यहाँ भी ऐसा ही होता है। एक तरफ माता पार्वती थी जिनके पास शिव जी को रहना था, और दूसरी तरफ भगवान राम थे जिनके लोक में शिव जी को जाना था, अपनी दास्यता को पूरा करना था। शिव जी ने पार्वती जी से कहा, हे प्राण प्यारी उमा, मैं तुम्हें कैसे त्याग सकता हूँ? तब भगवान शिव ने अपने ग्यारह रूपों का राज माता पार्वती को बताया। उनके गले में ग्यारह रुद्राक्ष की माला थी जिसमें ग्यारह रूप थे, और उन्होंने कहा, देखो पार्वती, इन ग्यारह रुद्र में से एक रूप आज मैं अवतरित होने वाला हूँ। एक रुद्राक्ष में से एक रूप आज वानर का होगा, जो बाद में hanuman के नाम से जाना जाएगा, और बाकी दस रुद्राक्ष से आज मैं मदारी का रूप लेने वाला हूँ। शास्त्रों के अनुसार भगवान शिव को पूरी जानकारी थी कि वह राम के पूरे जीवन काल को देख पर रहे थे। उन्हें पता था कि जीवन में कम से कम एक बार राम जी को पृथ्वी का कल्याण करने के लिए मेरी आवश्यकता जरूर पड़ेगी, इसलिए मेरा यही रूप राम की मदद करेगा, और इसलिए hanuman अवतार में शिव ने अपनी जैसी शक्तियां डाली। शिव जी को ये भी पता था कि कलयुग में मैं ना तो नजर आऊंगा ना राम नजर आएंगे, तब कोई भी अवतार जन्म लेकर धरती पर नहीं जाने वाला है, इसलिए शिव ने अपने ऐसे शक्तिशाली रूप को जन्म दिया जो कलयुग में अजर अमर रहेगा। वह पृथ्वी लोक पर दुख दर्द को दूर करेगा, और इसलिए आज भी हम सच्चे दिल से hanuman जी को स्मरण करते हैं ताकि हम सच्चे रूप में उनके दर्शन पा सकें। बहुत सारे सबूत इसे साबित करते हैं कि hanuman जी आज भी पृथ्वी पर मौजूद हैं, जिसे नासा तक ने भी जबरदस्ती स्पष्ट किया है। इससे हमें ये यकीन होता है कि hanuman जी आज भी जीवंत हैं। इस प्रमाण के साथ शिव जी के अवतार hanuman जी की कहानी स्पष्ट होती है, जहां शिव ने पहले hanuman को श्री राम के दर्शन कराए और बाद में उन्हें राम के परम भक्त कहा गया, जिन्होंने राम रावण युद्ध में सबसे अधिक मदद की। hanuman जी का जीवन महान नहीं था ही, उनकी लीलाएं भी उतनी ही परिपूर्ण थीं। वे वानर राज केसरी और माता अंजनी के पुत्र थे, इस कारण उन्हें केसरी नंदन और आंजनेय के नाम से भी जाना जाता है। hanuman जी को पवन पुत्र भी कहा जाता है, क्योंकि माता अंजनी को वायुदेव की कृपा से ही hanuman जी प्राप्त हुए थे। उनका बचपन से ही पराक्रम और साहस से भरा था, जिसे हम उनके सूर्य को फल समझकर खाने जाने के प्रेरणास्पद प्रवृत्ति से जानते हैं। सूर्य देव की रक्षा के लिए देवराज इंद्र ने वज्र से hanuman पर हमला किया था। उनके पुत्र की मूर्छित अवस्था देखकर वायुदेव ने क्रोधित होकर वायु को रोका। इस पर सभी देवी देवताएं hanuman जी को आशीर्वाद देकर उन्हें विभिन्न शक्तियों से सुशोभित किया और कहा कि यह बालक आने वाले समय में एक महान कार्य में भगवान विष्णु के अवतार श्री राम की धर्म स्थापना में मदद करेगा। hanuman जी की जिज्ञासा उनके जीवन के उद्देश्यों और रहस्यों को जानने की थी, और इसी के चलते वे ऋषि, ज्ञानी, पंडितों से इसका उत्तर प्राप्त करने का प्रयास करते रहते थे। लेकिन जिज्ञासा शांत न होने पर वे क्रोधित होकर उत्पात मचा देते थे। एक दिन hanuman जी भृगु ऋषि के पास पहुंचे और भृगु ऋषि ने उनको क्रोधित कर दिया।
उन्होंने hanuman ji को शाप दिया कि वे अपनी सारी शक्तियों को भूल जाएंगे और जब कोई ज्ञानी व्यक्ति उन्हें अपनी शक्तियों का स्मरण कराएगा तब उन्हें वो शक्तियां फिर से प्राप्त होंगी। इसके बाद hanuman ji ने एक बार वानर राज सुग्रीव के पास जाकर उनकी सेवा में लग गए। जब समय बीतता गया और प्रभु श्रीराम विष्णु के अवतार में प्रकट हुए, तब शिव जी hanuman रूप में राम की सेवा में लग गए। रावण से युद्ध का समय आया। रावण ने माता सीता का हरण कर लिया और ढूंढते ढूंढते प्रभु श्रीराम hanuman ji से मिले। भगवान को देखकर hanuman ji प्रसन्न हो गए और उनकी व्यथा सुनकर वे भी दुखी हो गए। तब hanuman ने श्रीराम को वानर राज सुग्रीव से मिलाया और सहायता करने का वचन भी दिया। इस प्रकार शुरू हुई थी माता जानकी की खोज। चारों दिशाओं में सारे वानर मिलके उनकी खोज में निकल पड़े। तब एक दिन सब लंका की ओर बढ़े। समुन्दर को पार करने में कोई सक्षम नहीं था। तब जामवंत जी ने hanuman ji को याद दिलाया उनकी शक्तियों के बारे में। अपनी शक्तियों का स्मरण करते हुए उन्होंने विराट रूप धारण करके समुन्दर पार किया और माता जानकी की खोज में योगदान दिया। इसी कारण hanuman ji को श्रीराम जी का अनंत भक्त कहा जाता है और इसी प्रकार शिव जी ने hanuman के रूप में विष्णु भगवान की दासता को पूरा किया। इस रूप में hanuman का रूप जगत की पालनहार है। आज भी जब भी हम सच्चे दिल से hanuman ji को याद करते हैं, वे अपने भक्तों के पास पल भर में हाजिर हो जाते हैं। उनके जीवन की कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि अगर हम अपनी क्षमताओं को पहचानते हैं तो हमारे जीवन में सब कुछ करना संभव है। कोई भी कार्य कठिन नहीं होता। जैसे hanuman ji ने अपनी क्षमताओं को पहचाना, उन्होंने समुद्र को पार किया। इसी तरह हम भी अगर अपने जीवन की कठिनाइयों को देखकर घबराए बिना क्षमताओं को पहचानते हैं तो जीवन में हर किसी कठिनाई को पार कर सकते हैं। जैसे hanuman ने राम के साथ धर्म पथ पर चलने में साथ दिया, उसी तरह अगर हम भी धर्म के मार्ग पर चले
तो भगवान hanuman ji शिवजी के रूप में हमारी रक्षा करेंगे जीवन भर। हमें अपनी क्षमताओं को पहचान कर किसी भी कठिनाई को जीवन में आगे बढ़ने से रोक नहीं पाएगी।